जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे और बिल्कुल स्वस्थ होंगे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि इस बार SSC GD का क्या कट ऑफ रहने वाला है और साथ साथ इस बार कितनी फॉर्म भरी जाएगी, क्योंकि सभी लोगों के दिमाग में ये डाउट चल रहा कि इस बार जो है छब्बीस हज़ार ही वैकेंसी है तो फॉर्म की संख्या क्या रहेगी। तो मैं आपको कुछ डाटा दिखाने वाला हूँ पिछली वैकेंसी में किस तरह से वैकेंसी आई थी और कितना फॉर्म भरा गया था और उसका कट ऑफ क्या था। वीडियो में जो है आपका बहुत सारा डाउट्स क्लियर होगा और, और ये भी आप श्योर हो पाइएगा कि इस बार कितना क्वेश्चन सही करना पड़ेगा। सबसे पहली बात की देखिए, जो भी लड़के अभी SSC GD के लिए सीरियस हैं उनको जो है इनिशियल में ही फॉर्म भर देना चाहिए। उसके लिए जो है फॉर्म भरने के लिए आपको लंबा इंतजार नहीं करना चाहिए। अभी बढ़िया समय चल रहा, आप लोग सभी लोग फॉर्म को भर दीजिए, ठीक है, स्टार्टिंग में ही। अब देखिए, आप लोगों का सबसे ज्यादा क्यूरी रह रहा कि इसका कट ऑफ क्या देखने को मिलेगा और फॉर्म कितनी भरी जाएगी। तो इसको जानने से पहले मैं आपको कुछ डाटा बताना चाहूंगा जो पिछली वैकेंसी लास्ट दो तीन आई है उसके बारे में। तो देखिए, पिछली वैकेंसी 2021 में आई है और उसके पहले वैकेंसी जो है 2018 में आई थी। 2018 के बाद जो है कोरोना 19 में आया और फिर जो है आपका लॉकडाउन लगा, फिर उसके बाद से कोई वैकेंसी नहीं आई, डायरेक्ट 2021 में वैकेंसी आई। 2021 में जो वैकेंसी आई थी वो पच्चीस हजार, साढ़े पच्चीस हजार के आसपास देखने को मिली थी, ठीक है। और उस समय जो है फॉर्म भरा गया था तिहत्तर लाख, बहत्तर तिहत्तर लाख के आसपास। मतलब समझ लो कि पच्चीस हजार मात्र वैकेंसी आई थी और फॉर्म कितना भरा गया था, बहत्तर तिहत्तर लाख के आसपास। क्यों भरा गया था? क्योंकि चार साल से 2018 के बाद डायरेक्ट आपका 21 में लगभग तीन साल के बाद जो है आपको वैकेंसी ये देखने को मिली थी। और उस समय कट ऑफ के बारे में बात करें तो उस समय 100 नंबर का पेपर होता था, तो लगभग आपका कट ऑफ तिरासी चौरासी के आसपास देखने को मिला था जनरल वालों का। थोड़ा सा स्टेप आगे बढ़ते हैं, 2022 में फिर वैकेंसी आई। 2022 में जब वैकेंसी आई तो ये भी जब आई थी तब बाईस तेईस हजार के आसपास वैकेंसी देखने को मिली थी, लेकिन ये बढ़ बढ़ के पचास हजार के आसपास हो गया था। तीन चार बार जो है ये वैकेंसी बढ़ी थी और समझ लो कि सिलेक्शन तक जो है ये वैकेंसी बढ़ी थी और इसमें जो है पचास हजार लगभग सीट हो गए थे और इसमें जो है फॉर्म भरा गया था मात्र पचपन छप्पन लाख के आसपास। मतलब कि 2022 में वैकेंसी आई थी पचास हजार, लेकिन फॉर्म कितने भरे गए थे, मात्र चौवन पचपन छप्पन लाख के आसपास। इस वैकेंसी में जो है आपको तीन साल का एज में छूट भी देखने को मिला था। मतलब कि जैसे जनरल वाला अठारह से तेईस एज होता है तो इसमें तीन साल मतलब अठारह से छब्बीस तक वाले भरे थे। तो कहने का मतलब ये है कि इस वैकेंसी कोरोना के बाद जो है ये वैकेंसी में तीन साल की छूट दी गई थी, तो जो भी इसमें लड़के मतलब समझ लो कि वेट कर रहे थे, इंतजार कर रहे थे, जिनका एज एक्सपायर हो गया था, वो भी फॉर्म भरे थे, लेकिन फिर भी जो है कितना भर पाए थे, मात्र जो है पचपन लाख के आसपास। अब समझ समझ लो कि पच्चीस हजार वैकेंसी आई थी तो चौहत्तर पचहत्तर लाख फॉर्म भरे गए थे और जब पचास हजार वैकेंसी आई तो चौवन लाख के आसपास ही फॉर्म भरे गए। तो इससे जो है हम लोग वैकेंसी से अंदाजा नहीं लगा सकते कि इतनी वैकेंसी आई है तो इतना ही फॉर्म क्यों भरा गया है, ठीक है। और कट ऑफ के बारे में बात करें तो इस बार कट ऑफ जो है काफी हाई देखने को मिला था। इस बार कट ऑफ इस बार जो है आपका पेपर 160 नंबर का हो गया था, मतलब कि हर क्वेश्चन पे दो नंबर आपको मिल रहा था। तो लगभग 33-34 मतलब 133-34 जो नंबर लाए थे उन्हीं का जो है रिजल्ट बना था, जो 2022 में 50,000 वैकेंसी आई थी। तो समझ सकते हो कट ऑफ कितनी हाई हो गई थी। क्यों हाई हो गई थी, इसका भी रीजन था क्योंकि एज छूट मिलने के कारण जो भी एक्सपीरियंस बंदे थे, लड़के थे, वो आए और एग्जाम दिया। जाहिर सी बात है जो पढ़े लिखे पहले से हैं वे तो थोड़ा सा कट ऑफ बढ़ाएंगे ही। तो इस तरह से चीज़ें देखने को मिली। अब जो है ये वैकेंसी 23 में आई है, लेकिन ये चौबीस, तेईस, चौबीस वैकेंसी का नाम है और ये वैकेंसी जो है 26,000 सीटों पे आई है। तो इसमें कितना फॉर्म भरा जाएगा और इसकी कट ऑफ क्या देखने को मिलेगी, इस पे हम लोग हम बात करते हैं। तो लास्ट दो वैकेंसी के बारे में तो मैंने आपको बता दिया क्या कैसे देखने को मिला था। तो इस बार अगर वैकेंसी के बारे में बात करें तो देखिए इस वैकेंसी में जो है आपको ना ही कोई एज में छूट मिल रहा है, मतलब कि 18 से 23 नॉर्मल जनरल वाले अपना फॉर्म भरेंगे। तो अनुमानतः इसमें आप मान सकते हो कि 50 से 55 लाख इसमें भी फॉर्म भरा जाएगा। अब जैसे 75 लाख उसमें भरा गया था जो फर्स्ट 21 में वैकेंसी आई थी, क्योंकि उस समय 4 साल बाद 3 साल बाद वैकेंसी आई थी, लेकिन ये तो बैक टू बैक आ रहा है, मतलब 22 में आया फिर 23 में ना आके 24, मतलब 23-24 ही नाम दिया गया है। तो इसमें अनुमानता है कि खूब भराएगा तो 60 लाख के आसपास फॉर्म भराएगा। और इसमें भी जो है नए ही लड़के आएंगे, कुछ लड़के ऐसे होंगे जो फर्स्ट टाइम फॉर्म भर रहे होंगे, कुछ लड़के ऐसे होंगे जो सेकंड टाइम फॉर्म भर रहे होंगे, मतलब कि इसमें ज्यादा पुराने लड़के नहीं आएंगे क्योंकि इसमें एज की क्राइटेरिया जो है काफी कम देखने को मिल रही है। मतलब 18 से 23 एज है तो कहाँ से इसमें पुराने लड़के, पुराने लड़के तो आएंगे नहीं, एक दो बार जिनको चांस मिलेगा वहीं इसमें हो पाएंगे, पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ये बात की इसमें safe score क्या देखने को मिल सकता है, क्योंकि अल्टीमेटली जो है आपको इसी पे ज्यादा फोकस करना है, चाहे 75 लाख फॉर्म भराए, चाहे 40 लाख भराए, चाहे 60 लाख भराए, जितना वैकेंसी है उतना ही लड़कों का रिजल्ट होने वाला है और रिजल्ट उन्हीं का होने वाला है जो पढ़ने वाले हैं। तो आप ये मत सोचो कि 25,000 फॉर्म आया है, 26,000 आया है तो हम फॉर्म भरे कि ना भरे। अगर आपके पास पोटेंशियल है, आपके पास स्टेमिना है, तो आप जो है एक सीट जो है अपना छीन सकते हो। तो ये अपने दिमाग में विचार बना लो, ये पहले से ही मत सोचो कि हमको हमारा जो है रिजल्ट होगा कि नहीं होगा। ये आप जब पहले से ही सोचोगे तो भूल जाओ कि आपका रिजल्ट होगा। इस बार भी जो है आपका रिजल्ट नहीं होगा। तो आपको मानना है सबसे पहले कि हमारा इस बार एक रिजल्ट होना ही चाहिए बाय हुक एंड क्रुक, तब देखिए आपका रिजल्ट बिल्कुल होगा। और यही मान लीजिएगा कि हमारा रिजल्ट नहीं होगा तो बिल्कुल नहीं होगा, 110% आप मान लीजिए कि आपका रिजल्ट नहीं होगा। तो 60 लाख फॉर्म भरा जाएगा। तो इस बार के भी कट ऑफ के बारे में बात करें तो आपका कट ऑफ लगभग 130 132 नंबर के आसपास ही रहने वाला है। क्या फर्क पड़ता है आपका एक दो नंबर आगे पीछे होता है। एसएससी के द्वारा कोई भी वैकेंसी आती है या कोई भी वैकेंसी हो यार, जो कट ऑफ आपका आता है एक से दो नंबर आगे पीछे करोगे बीस पच्चीस हजार तीस हजार तक लड़के मिल जाते हैं, समझ लो इतना ही में। तो क्या फर्क पड़ता है, मतलब 130 प्लस आपका नंबर रहने ही वाला है। बिहार, यूपी, झारखंड, एमपी, ये आपका राजस्थान, ये हरियाणा जो स्टेट हो गया, यहाँ के लड़के जो है ज़्यादा यहाँ पे कंपटीशन हाई रहता है। तो जनरल वाले अपना टारगेट बिल्कुल 135-40 के आसपास बना के चले। अगर आप इन स्टेट से बिलोंग करते हैं, स्पेशली बिहार यूपी के लड़के हैं, इनको तो बिल्कुल अपना ये मान के चलना है कि हमको तो कम से कम 130 प्लस लाना ही लाना है किसी भी कीमत पर, तभी जो है आपका रिजल्ट हो पाएगा। तो टारगेट हर किसी को, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, कहीं भी किसी भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं, आपका टारगेट हमेशा हाई रहना चाहिए। 140 प्लस आप लोग नंबर लाने की कोशिश करिए, कम से कम 70 प्लस क्वेश्चन आप लोग सही करने का कोशिश करिए, तब जो है आपका बिल्कुल हंड्रेड हंड्रेड परसेंट मतलब रिजल्ट ही नहीं, आपका फाइनल मेरिट भी बनने की पॉसिबिलिटी रहेगी। अगर मान लेते हैं कि तुम्हारा 125 पे कट ऑफ उठ गया, आज जब फाइनल मेरिट बनने चला तो आपका जो है 130 पहुंच गया, तो क्या फायदा, कोई फायदा हुआ? एक तो प्रोसेस में फंसे रहे, उसमें अपना दिमाग लगाते रहे, फिर फाइनल मेरिट भी नहीं बना। और एसएसएफ के बारे में यदि सोच रहे हो तो मान के चलो कि 150 प्लस आपको रखना पड़ेगा, इससे कम रखते हो तो एसएसएफ नहीं मिलने वाला है। और रही बात सीट की संख्या की, तो सीट की संख्या मैं बता दिया कि आपको जो है ज्वाइनिंग के समय तक सीट की संख्या बढ़ती रहती है, तो जरूरी नहीं है कि पच्चीस छब्बीस हजार वैकेंसी आएगा तो इतना ही रहेगा, आपकी बढ़ भी सकती है। तो इस बार का अनुमानता यही आपको कटऑफ देखने को मिलेगा।